नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है मयूर और आज इस video में मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस तरह यहाँ पे आप अपने मोबाइल पे समझो कुछ भी अपडेट आए हैं आपके मोबाइल के रिगार्डिंग iPhone में मैं बता रहा हूँ। और यहाँ पे आपके पास कौन सा भी iPhone iPhone 10, 11, 12, 13, 14 ये जो भी मैं स्टेप बता रहा हूँ ये सेम है। और यहाँ पे अगर आपके पास थोड़ा पहले वाला भी फ़ोन है, सपोज iPhone 6, 7, 8, तो ये जो मैं सेटिंग बताने वाला हूँ ये सेटिंग उसमें भी चलने वाला है। तो ये video देखने के बाद में आपको यहाँ पे कोई दूसरा video देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो ये video आप लास्ट तक ज़रूर देखिए और जो भी मैं स्टेप बता रहा हूँ वही यहाँ पे आप step as it is follow कीजिए, आपको ये जो प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। प्रॉब्लम तो नहीं बोल सकते हैं इसे, मतलब यहाँ पे जब भी अपडेट आता है और अभी आप जब भी आप आपको पता नहीं होता है यहाँ पे अपडेट कैसे दिया जाता है, तो अभी थोड़ा ऐसा फील होता है यार मुझे क्यों नहीं पता चलता है अपडेट ऐसे करते हैं, तो इसलिए मैं ये video बना रहा हूँ। तो ये video आप स्टार्ट से एंड तक ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अपडेट के लिए बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे आप प्ले स्टोर पे आ जाइए, प्ले स्टोर के बाजू में जो सेटिंग है वहाँ पे आ जाइए। सेटिंग में आ जाने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी यहाँ पे आपका नाम आपने डाला है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे नाम शो हुआ। अभी यहाँ पे आप थोड़ा नीचे आ जाइए, बट यहाँ पे मैं सेटिंग बताऊँ उससे पहले यहाँ पे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बता दीजिए कि आपके पास कौन सा डिवाइस है। डिवाइस मतलब iPhone में 11 है, 12 है, 7 है, 6 है, तो उससे मुझे भी आइडिया रहता है कि मेरे जो ज़्यादा यूज़र है उनके पास ये डिवाइस है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप आ जाइए जनरल में। जनरल में आ जाने के बाद में यहाँ पे आप आ जाइए software update पर। software update पर आ जाने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो भी यहाँ पे एप्ली अपडेट आया है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो अपडेट के भी ऐसे रूल्स होते हैं। पहले तो ये डाउनलोडेड हो चुका है मेरे फ़ोन में, बट अभी मेरे यहाँ पे फ़ोन की बैटरी 40% है, इसलिए यहाँ पे ये इंस्टॉल वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पे एक वार्निंग आ रहा है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, this update require at least 50%, मतलब 50% के ऊपर बैटरी चाहिए तो ही ये अपडेट होने वाला है। और अभी मेरी बैटरी है 40%, इसलिए यहाँ पे ये अपडेट नहीं हो रहा है। जैसे ही यहाँ पे थोड़ा मोबाइल मेरा चार्ज हो जाएगा, 10-20% ऊपर हो जाएगा, जैसे 65, 75, मतलब 50 के ऊपर चाहिए, तो वैसे ही यहाँ पे ये जो इंस्टॉल वाला बटन है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। अभी शो इसलिए नहीं हो रहा है because अभी मेरे पास चार्ज 40% ही है और मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है वो 50% है, इसलिए यहाँ पे ये नहीं हो रहा है। तो ऐसे होता है यहाँ पे। यहाँ पे आप सेटिंग में आए, जनरल में, जनरल में software update और यहाँ पे ये रहा वो यहाँ पे ही शो हो जाएगा। सपोज यहाँ पे आता है you are iOS जो भी आपका वर्जन है is up to date, तो समझ जाना था यहाँ पे आपका जो भी ये वर्जन है वो अप टू डेट है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। आज इस video में बस इतना ही, बाय बाय।